दोस्तो मानसून का सीजन चलना है और इस सीजन में जो वाइरल बुखार है उसके बहुत ज्यादा चांस रहते हैं और फिलू जैसे लक्षण आने लगते हैं हमारे आयूस मंत्राल ने ने इन सभी फिलू के इंफेक्शन से वाइरल इंफेक्शन से वाइरस से बचने के लिए कुछ तरीके बताएं उनका वर्णर मैं आपको इस वीडियो में करूँगा और बरसात के मौसम में जो फिलू है वो बहुत ज्यादा आम हो जाता है फिर भी इस मौसम में मच्छनों के कारण भी फैलने वाले बहुत से बुखार होते हैं जैसे मलेरिया होता है डेंगो होता है वो भी इस दोरन काफी बढ़ जाता है ऐसे में भारत सरकार के जो आयूस मंत्राल ने हैं उसने आपको वाइरस फिलू और वाइरल इंफेक्शन से बचने के कुछ देशी उपाय बता हैं चलिए वीडियो सुरू करने से पहले आप मेरे वाले में जान लीजिए मैं हूँ डॉक्टर असोक कुमार सिंग आपका फैमिली डॉक्टर और यहां पर बाते होती हैं हैल्थ और फिटनेस की दोस्तों आई उस मंत्राल लेके अनुसर होने वाली बीमारियां हैं उनके प्रायर्मिक लक्षण क्या-क्या होते हैं उसमें आपको खांसी होती है जुखाम होता है गले में खरास होती है और आपको छींके आ सकती हैं यह मुखे रूप से लक्षण होते हैं यदि आपके खान पान में थोरा सा सुधार कर लिया तो आपकी रोग पृतिरोदक छमता अच्छी हो सकती है, आम तोर पर गर्मी के मौसम में हल्दी वाला दूद नहीं पिया जाता है, और हल्दी वाले दूद को golden milk के नाम से भी जानते हैं, लेकिन जब से covid-19 का जो खत्रा है हमारे उपर आया है, तो गर्मी में भी इस golden milk का प्रियोग बहुत जादा किया गया है, लेकिन इस बार गर्मी के साथ वरसात में भी काफी कुछ बदलाव है, इसलिए golden milk का प्रियोग हम बारस में भी कर सकते हैं, जिससे हमारी सरी के जो रोग पृतिरोदक छमता है वो अच्छी रहेगी, दोस्तों, खासी, जुखाम और गले में दर्द से जुड़ी जो समस्या है, इनसे बचने के लिए कम से कम रात को सोते समय हल्दी वाले दूद का सेवन जरूर से करना चाहिए, और ध्यान में एक गिलास दूद में लगबग 1-4 चमच आप हल्दी मिलानी है, कि आपको पूर सीने की पत्ती डाल कर भाप ले सकते हैं, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, जिससे आपकी बंदना खुल जाती है, और गले में दर्द में रहात मिलती है, यदि आपके घर पर ये चीज ना हो, तो आप असेंसेल ओयल का भी इस्तमाल कर सकते हैं, इसमें लॉ यदि इन में से कोई भी लक्षन आपको दिखाई देता है, तो आपको तुरंट सतर्क होने की जरूत है, जैसे कि सांस लेने में दिक्कत होना, आपको नाक आपकी बंद हो जाना, आपको खासी होना, बदन में दर्द होना, सिर दर्द होना, और मास पेसियों में खिचाव ह यदि इस टाइप की कोई भी दिक्कत आपको महसूस होती है तो आपको सतर्ख होना चाहिए कि आपको क्या करना है आप घर बेटे भी मौसमी फिलू जैसे लक्षनों से बच सकते हैं क्योंकि हमारे जो आयविर्दा चारिये हैं और पंच कर्म के जो विशेसंग हैं वो बताते जब सरीर सरदी जुखाम के खिलाब लड़ रहा होता है तो ऐसे वे फिलू के लक्षनों को रहत पाने के लिए सबसे कारगार और आसान उपा है भाप लेना यहें सरीर को स्वस्त रखने के लिए एक प्राकृतिक चिकित्सा की तरह काम करती है जिसका लोग बड़े पैमान और आपसे सुखी खाल सी के लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद है भाप लेने के लिए आपको जो पानी गरम करना है उबालना नहीं है और दुबारा उस पानी को फिर यूज भी नहीं करना है जैसे मालम चला कि आपने सुबह उस पानी को यूज किया है और साम को गरम करके दुबारा उसी को यूज कर ले लगे तो आपको ऐसा बिलकुल नहीं करना है बलकि आपको हर बार ताजी पानी मिलाना है और फिर उस पानी को गरम करके आपको भाप लेनी है यह बहुत ही प्रा झाल झाल